दोस्तों, jharkhand CGL यानी JSSC CGL का नोटिफिकेशन आउट होने के बाद इसका जो डेट रखा गया था 15 जनवरी, और जिसका आप लोग इंतज़ार कर रहे थे, और वो इंतज़ार ख़त्म होता है और डेट जो है वो आज ही का है 15 जनवरी, और आज से रजिस्ट्रेशन करना स्टार्ट हो गया है। 14 फरवरी तक इसका रजिस्ट्रेशन चलेगा। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं बिना कोई गलती किए। आखिर तक देखें और चैनल को SUBSCRIBE नहीं किए हैं तो प्लीज़ SUBSCRIBE करके घंटी को बजा दें। तो चलिए देखते हैं स्टेप बाय स्टेप कि क्या किस तरह से आप JSSC CGL के लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो सबसे पहले देख लीजिए, ये है होम साइट JSSC CGL का ये होम पेज है। होम पेज में आने के बाद आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करके आना है और नीचे एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई पे क्लिक करना है। एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई पे क्लिक करते आप नया पेज में पहुंच जाएंगे। नया पेज पहुंचते ही आप थोड़ा सा स्क्रॉल करके आएंगे, ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म CGL का जो है 2021 का jgglcce का, उसको आप अप्लाई नाउ पे क्लिक करेंगे। नीचे वाला जो है वो jharkhand साइंटिफिक वाला है, दूसरे नोटिफिकेशन का है। आपको ऊपर वाला में क्लिक करना है अप्लाई नाउ पे। अप्लाई नाउ पे क्लिक करते ही आप एक नए पेज में पहुंच जाएंगे, जहां पे आपको अपना सबसे पहला न्यू रजिस्ट्रेशन कराना होगा। कुछ इस तरह से देखिए, न्यू रजिस्ट्रेशन पे ब्लिंक करता हुआ जो आ रहा है, बस जस्ट इसको आपको क्लिक करना है। लॉगिन पे पहले क्लिक नहीं करना है, पहले आपको रजिस्ट्रेशन कर लेना है। लॉगिन पे वो वैसे कैंडिडेट भी क्लिक नहीं करेंगे जो पहले यानी 2019 में भी रजिस्ट्रेशन करा चुके हैं, उनके लिए भी रजिस्ट्रेशन इस बार कराना जरूरी होगा, बशर्ते उनको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे डालना होगा। चलिए मैं आपको बताता हूँ कि किस तरह से। तो आप न्यू रजिस्ट्रेशन पे सबसे पहले क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आप इस वाले पेज पे पहुँच जाएंगे। इसमें सबसे पहला जो पॉइंट है आपका वही है कि और JSSC CGL advertisement number इतना 2019 वालों के लिए, तो आपको अगर आपने 2019 में JSSC CGL के लिए पेमेंट किया था तो आपको यस करना है, और अगर आपने नो किया नहीं किया था तो नो करना है। यस करने के बाद आपको रजिस्ट्रेशन नंबर, पुराना वाला रजिस्ट्रेशन नंबर डालना होगा, उसको आप पास में रख लें, और अगर आपने नहीं किया था तो नो करके आगे बढ़ जाएंगे। और इसका फ़ायदा ये है कि आपको जो अभी फ़ीस लगने वाला है वो नहीं लगेगा अगर आपने पिछला बार में फ़ीस दिया हुआ था तो, और अगर आपने पिछला बार फ़ीस नहीं दिया हुआ है तो आपको फ़ीस लगेगा। यहाँ पर आपको यस या नो वाले ऑप्शन को आप चूज़ करने के बाद आपसे कुछ इन जनरल इन्फॉर्मेशन मांगा जा रहा है, उस इन्फॉर्मेशन को आप ले लेंगे। और इससे पहले आप अपना caste सर्टिफिकेट और residential certificate को अपने पास रख लें और उसी के आधार पर ये सारे को अप्लाई करना है आपको। तो सबसे पहले आपसे पूछा जा रहा है कि आप इंडियन हैं, तो यस, इंडियन सिटीजन हैं हम। jharkhand का लोकल रेसिडेंट हैं, यस। फिर आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है। उसके बाद <clears throat> आपको पूछ रहा है कि आपका लोकल रेसिडेंट जो है वो jharkhand का है या नहीं है, तो उसका नंबर दीजिए, जो कि ब्राचर सेक्शन 9 में दिया हुआ है। और इस विषय में मैंने एक डिटेल्स में वीडियो बनाया हुआ है कि क्या आपका सर्टिफिकेट का डिटेल्स होना चाहिए, उस विषय में भी बनाया हुआ है। वीडियो को भी देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और हाँ, यहाँ तक पहुँचने के लिए इस लॉगिन वाले पेज पर, रजिस्ट्रेशन वाले पेज पर, लॉगिन वाले पेज पर डायरेक्ट पहुँचने के लिए मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा।
और नहीं तो आप इस तरह से jssc तक पहुंच सकते हैं बहुत ही आसान वे में। उसके बाद आपको यहाँ पूछा जाएगा उसका इशू जो किया है उस अथॉरिटी का नाम, जैसे कि S D O, D C या सी ओ लेवल का बना हुआ है, उसको यहाँ पे डाल देना है आपको, ठीक है। उसके बाद आपको पूछ रहा है कि उसका जो डेट है वो कौन सा डेट में स्टार्ट हुआ है। फिर पूछा जा रहा है, फिर पूछा जाएगा आपसे कि आपको मैट्रिकुलेशन जो आपने किया है वो jharkhand से किया है या नहीं, jharkhand का आपको जानकारी है कि नहीं, इसका लैंग्वेज वैंग्वेज के बारे में जानकारी है या नहीं। फिर अपना रिजर्वेशन कैटेगरी ऐड कर देंगे, S C, S T, A B C, E B C, B C one, B C two जो भी है। फिर उसके बाद प्रिमिटिव ट्राइब्स के बारे में पूछा जा रहा है, इतना प्रिमिटिव ट्राइब्स अगर आप हैं तो उसमें यस करके आप चलेंगे। उसके बाद देख लीजिए आपको यहाँ पे caste सर्टिफिकेट का नंबर मांगा जा रहा है, तो caste सर्टिफिकेट का यहाँ पे आपको नंबर डालना है। फिर उसको इशू करने वाले अथॉरिटी का नंबर है यहाँ पे, फिर उसका डेट डाल देना है। इतना डालने के बाद ए, दो कॉलम तीन कॉलम यहाँ है। एक है सबसे पहला कि फिजिकल हैंडीकैप्ड के लिए है, अगर आप उसमें से कोई है तो आप उसका डिटेल्स यहाँ पे डालेंगे। एक्स सर्विसमैन के लिए है तो भी अगर आप एक्स सर्विसमैन से रिलेटेड हैं तो उनका कुछ डिटेल्स यहाँ पे आपको डालना होगा। उसके बाद अगर आप स्पोर्ट कोटा से आते हैं तो उनका यहाँ पे डिटेल्स डालना होगा। इतने सारे डिटेल्स डालने के बाद आपको यहाँ पे सबसे पहले अब अपना नाम भरना होता है। नाम भरने के लिए आपको ये चीज़ ध्यान में रखना है कि जो आपका सर्टिफिकेट यानी मैट्रिक और इंटरमीडिएट का जो सर्टिफिकेट है उसमें जो नाम है बस हूबहू आप वही नाम डालेंगे। और दूसरी बात यह है कि आप उसमें कोई प्रीफिक्स ऐड नहीं करेंगे, जैसे कि मिस्टर, मिसेस या फिर कुछ और, इस सबको आपको ऐड नहीं करना है। उसके बाद अपना जेंडर दे देंगे, मोबाइल नंबर उसके बाद दे देंगे। और याद रखें मोबाइल वही दें, मोबाइल मोबाइल नंबर वही दें जिस पे आपका मैसेज आ सके, यानी कि मोबाइल आपके पास हो, उस नंबर आप, वो नंबर आपके पास हो, उस नंबर पे आपका एप्लीकेंट नंबर वगैरह उसमें फॉरवर्ड किया जाएगा। फिर उस, उसके बाद आपको एक ईमेल आईडी देना है जो कि आपके पास ही होना चाहिए। फिर कंफर्म ईमेल आईडी देना है और उसके बाद डेट ऑफ बर्थ देना है। डेट ऑफ बर्थ दे के कैप्चा को पुट करने के बाद, कैप्चा पुट करने के बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और जो आपने ईमेल आईडी अभी आपने प्रोवाइड किया उसमें लॉगिन का जो एप्लीकेंट है, लॉगिन करने के लिए जो एप्लीकेंट नंबर है और पासवर्ड जो है वो उसके मैसेज के थ्रू उसमें फॉरवर्ड किया जाएगा। और आपको उसको लेने के बाद आ, उसको लॉगिन वाले पेज पे चलना है। चलिए देखते हैं लॉगिन वाले पेज पे हम लोग क्या करेंगे। सबसे पहले यहाँ आपको कैप्चा पुट करने के बाद सबमिट एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। अभी मैं सबमिट एंड कंटिन्यू पे क्लिक नहीं कर सकता क्योंकि मैं इस पर कोई भी डाटा नहीं भर रहा हूँ, ठीक है। तो चलिए ये देखिए एप्लीकेंट नंबर का, एप्लीकेंट वाले सेक्शन का इस तरह से है कुछ, जस्ट इसके नीचे था एप्लीकेंट एप्लीकेंट नंबर। और यहाँ पे आपको अपना एप्लीकेंट नंबर, पासवर्ड और कैप्चा फिल करने के बाद आप यहाँ पे लॉगिन मार के आप एक अलग पेज में जा पाएंगे, ठीक है। तो ये हो गया आपका एप्लीकेशन को रजिस्टर, ये सब वैकेंसी को रजिस्ट्रेशन करने का प्रोसेस, ठीक है। अगला वीडियो में आपको बताऊंगा, उसमें बताऊंगा कि लॉगिन करने का क्या प्रक्रिया रहेगा। लॉगिन में क्या क्या आपको डिटेल्स भरना है ताकि आप एरर लेस हो, आपसे कोई गलती ना हो, ठीक है। तो इस वीडियो में बस इतना ही था। उसके बाद चलिए इसमें कुछ इंपॉर्टेंट डेट है उसको हम लोग देख लेते हैं। इंपॉर्टेंट डेट्स ये हैं कि आपका जो आवेदन जो है ऑनलाइन होना वो आज से शुरू हो रहा है और 14 फरवरी तक चलेगा। 14 फरवरी के बाद आप 16 फरवरी तक अपना रजिस्ट्रेशन का जो शुल्क है उसको आप डाउनलोड दे सकते हैं। 16 फरवरी को आपको अपना परीक्षा शुल्क देने का डेट है 16 फरवरी तक, और 18 फरवरी तक आपको फ़ोटो और हस्ताक्षर वगैरह जो भी अपलोड करने का समय है वो दिया जाएगा। और 21 फरवरी तक अगर आप कोई एडिटिंग करना चाहते हैं, कोई करेक्शन करना चाहते हैं अपने फॉर्म में, तो उसका डिटेल्स आप दे सकते हैं। देख लीजिए परीक्षा शुल्क जो है वो ई बी सी वन और अनरिजर्व के लिए, E B C one, E B C two और अनरिजर्व के लिए हंड्रेड रुपीज़ और सिर्फ एस सी एस टी के लिए पचास रुपये और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट के लिए कोई फीस नहीं है, ठीक है। तो इतनी सारी डिटेल्स थी इस वीडियो के माध्यम से। अच्छा लगे तो लाइक शेयर करें और जल्दी से रजिस्ट्रेशन कर लें क्योंकि टाइम बहुत ही ज़्यादा नहीं है। चलिए, थैंक यू.